हाई एवरिवान वेलकम बाक तो दे चैनल इन दिस वीडियों बिल डिस्कूर्स पार्ट टू अप्चेटर नुम्बर त्वेल कंपोजीशन अंड इस्ट्रॉक्चर अप्ट्रॉक्टर अप्मॉस्फियर मे मतलब लगबर को मिल जाएगी अब स्ट्रेटो पाउस की ऊपर जो लेर है उसे हम क्या कहते हैं feito एक 15 अग्र Powerण्ड से लेकर किसके बीचो मिलजाएंगा 50 किलो मीटर से लेकर के 80 किलो मेटर तक मेने तक कानजी लिएर िस्टाथि स्ट्रिक्यम और फिप्टी के ऊपर किती है एटी किलो मेटर तक मिजोस्फेर 50 के नीचे की और हम बात कर लेते हैं तो वह आटा है 18 किलोमेटर ठीक है तो देखो यहां पर यह रहां ग्राउंड लेवल ग्राउंड लेवल से 18 किलो मीटर तक हमें एक लियर मिली 18 से फिर 15 तक एक लियर मिली और अब 15 के उपर की हम बात कर रहे हैं तो 15 से 80 किलो मीटर तक जो लेयर होगी उसे हम क्या कहेंगे मेजोस्फियर ठीक हुई बात ये लेयर और ये इस लेयर को हम डिसकस कर चुके थे पार दिलो मीटर थक है क्लियर है के रिटे स्ट को हम पड़ेंगे तो यहां पर हम एक फैनौमेना देखते हैं कि यहसे पर प्रहूं के उपर की तरफ जाते जाएंगे ठीक है जैसे जैसे आप और हाइट और हाइट मोट्रू इसको नेछा वंकरते जाएंगे तो टेंपॡ़ेश तो आप 80 km तक पहुंच जाएंगे तो यहां पर आपको टेंपरेचर मिलेगा माइनस 110 डिग्री क्लियर है रीट करने एक पार जो तेंपरेचर होता है इस लेयर में वो डिक्रीज होता जाता है माइनस 110 डिग्री सल्चिस तक पहुंच जाएगा जब आप किस अल्टिट्यूट को अचीव कर लेंगे कितनी हाइप पहुंच जाएंगे 18 किलोमेटर की हैप पहुंच जाएंगे मैजोपॉस इसकी अपर लिमिट होती है अब यहाँ पर क्या होता है बिटा डियू टू रिफ्लेक्टिट सनलाइट फ्राम मेटियॉरिक डस्ट बिटा आप लोगोंने पढ़ा था कि जो मीटिरोइट्स होते हैं वो अर्ष तक बहुत का मेटियॉराइट पहुच पाते हैं बाकी तो सब वहीं पर टूट फूर जाते हैं उनकी डस्ट वहीं पर घूम रही है तो यहाँ पर क्या होता है द्यू टू रिफ्लेक्ट सनलाइट फ्राम मेटियॉरिक डस्ट मेटियॉरिक डस्ट क्या करती है संलाइट को वीस्पी क्लाउड बाद spite भाल पा पांड पेंसे में मुझा होते हैं। इस लियर इस में हमें क्या डेखने को मिलते हैं?」 वीस्पी क्लाउड्स乐ूडे क्या एंव móटती है?? मेटियॉरिक डस्ट ऌपार्टिकल्स पार्टिकल्स होते हैं उससे सनलाइट क्या करती है् यह आपर विस्पी क्लाउज स्चीत्र धेखने को मिलते हैं झाल है वाइगल के तो थे वाइड पढ़ खेंगे थर्मोस्फेर को तो थर्मोस्फेर कहां से शुरू होती है तो मेजोपॉस से शुरू होती है एक्स्टेंट फ्रॉम मेजोपॉस कहां से शुरू होती है थर्मोस्फेर मेजोपॉस से और इसकी किती लियर है टू एक आइनोस्फेर और दूसरी एक्साउस्फेर दो लियर होती ह है thermosphere की ionosphere और exhaust sphere और यह कहांची शुरू होता है mesopause से अब अगर हम ionosphere के बात करें बटा तो ionosphere कहां तक extend करता है 400 km की height तक extend करता है फिर हमने देखा शुरुआत में 18 km था फिर हमने देखा 50 km था फिर हमने जो last layer पड़ी 80 km थी अब यहां पर हमने देखा कि mesopause जो है कहां तक चलेगा 400 km तक चलेगा 80 से start के कहां तक चलेगा 400 km तक चलेगा characteristics क्या होती है बिटा आइनो स्फेयर में electrically charged particles होते हैं जहने हम ions कहते हैं ठीक है ionosphere में electrically charged particles होते हैं जहने हम ion ions कहते हैं which create a sheet like display जहां पर एक बहुती सुन्दर display देखने को मिलता है हमें light का जैसे हम aurora borealis कहते हैं नदन hemisphere में aurora australis कहते हैं southern hemisphere में बहुती beautiful color के bands होते हैं मैं दिखाओं इक लोग आप लोगों को दिखाते हैं बहुती इस तरीके से हमें सुन्दर सुन्दर लाइट के बैंट दिखाई पड़ते हैं इस तरीके से हमें सुन्दर सुन्दर लाइट के बैंट दिखाई पड़ते हैं इस तरीके के बैंट दिखाई पड़ते हैं इस तरीके के बैंट दिखाई पड़ते हैं इस तरीके के बैंट क्रियेट या शीट की तरह दिखाई देती ही हमें क्रियेट ऐ हमें शीट की तरह दिखाई पड़ता है मुझार भोडन टाहर खर और इस्टिकलेस्थ 2 विनेस्ठीष 6 0 वापस से अर्थ पहुचा थे आइंस रिफ्लक्ट रेडियो वेवस बाक टू दा अर्थ रेडियो वेवस को वापस अर्थ तक पहुचाने का काम करते हैं यह आइंस पर इसकी वज़े से ही हम वायरलेस कम्मुनिकेशन कर पाते हैं अगर आइनोस्पेर नहीं होती तो वायरले सिक्टीन हंड्रेड किलोमीटर तक मिलेगे आपको सिक्टीन हंड्रेड किलोमीटर तक मिलती है केरेटेस्टिक्स क्या है इट मर्जेज ग्राजुली वेथ इंटर प्लेनेटरी स्पेस और यह किसके साथ मर्ज कर जाती है इंटर प्लेनेटरी स्पेस इसका मेनिंग होता है between celestial bodies clear है चलो इस लेयर में temperature increase होता है जैसे जैसे आप height को achieve करते जाए और height और height मतलब आप यहाँ पर है तो temperature सोड़ा सका में यहाँ गए तो और बढ़ जागा यहाँ गए तो और बढ़ जागा मतलब gradual temperature में rise होता है with the rise of height मतलब जैसे आप height ने जाते हो atmosphere का कौन से atmosphere का जो 640 km के आगे है चीक वीब अब आप से पूची का कि भाहीं आप क्यों temperature का अंदाजा नहीं लगा सकते क्योंकि हम उनको बहुत कम knowledge है 640 km के above atmosphere में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उसका हमें knowledge नहीं है इसलिए हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते temperature का कि कितना temperature मिलेगा है कि लेवल से अपिता उपर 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 चले गए पर आप ज्यादा कितने time तक कितने km तक जानते 640 उसके आगे आप नहीं जानते इंद एक्जॉस्फियर में जो density होती है वह extremely low होती है हिंद एक्सुस्फियर निसीटी वेहाँ इक्स्ट्रीमड़ देंसीटी यहाँ पर बहुत काम होती गनथ वह बहुत काम होता है ठीक है जो मेन गैसेज होती है यहां पर तब मेन गैसेज है और लाइटर वह वज़न में बहुत हलकी होती है लाइटर होती है जिसे हैं हाइड्रोजन हीलियम हाइड्रोजन और हीलियम इस लिएर में आपको मिलेंगी क्योंकि यह लाइटर गैसेज होती है श्थाशाद пошद्छ तक अब तक हमने जतना वी डिसक्स किया जत्ना भी पड़ाओ से यह बार तो क्लियर होगए कि जो अक्मास्फियर है वह एक्स्टेंड करता है thousand kilometers ताख एर्थुर train करथा सेक्ष सथे सिर्फेस के ऊपर thousand kilometers तख हमें मिलताLES क्या atmosphere यह अर्थ के ऊपर enormous pressure create करता है exercise करता है exercise enormous pressure on surface of the earth earth की surface पे यह अच्छा-खासा pressure क्योंकि air में वेड पे होता है on the surface of the earth and remains in direct contact with the surface of land as well as water हमारी earth के ऊपर कहीं पर plains हैं कहीं प्लाटियोज हैं कहीं mountains और कहीं oceans भी है तो जो atmosphere है वो direct contact में रहता है अर्थ के जमीन से पी और पे जो पानी है उससे भी फिर से देखो कि यह exercise करता है बहुत जादा enormous को मतलब होता बहुत जादा pressure की उपर अर्थ की सर्फेस के ऊपर और हमेशा direct contact में रहता है कि इसके land surface as well as surface of water on earth earth के ओपर जिता भी पानी है जोतनी भी जमीन है उससे direct contact में रहता atmosphere जो contact zone होता है land air or water का उस पर ही life possible है बेटा वो narrow zone जहां पर air, land, water एक साथ contact में रहते हैं वहीं पर life possible है वहीं पर life sustain कर सकती है अगर आपको earth के ऊपर survive करना है तो आपको इस contact पर depend करना पड़ेगा तो earth पर survival तब ही possible है जबी तीनों चीज़े साथ में मिले the survival of life on earth depends on the contact this contact इस इसी contact पर life survive कर रही है जो atmosphere है उसका influence हमारी life पर बहुत ज्यादा होता है atmosphere हमारी life को प्रभावित करता है influence करता है through its various elements atmosphere के जो different different elements है उनकी through atmosphere हमारी life को influence करता है now ozone and its depletion okay ozone layer आपने सुना होगा है ना चलो बम ozone layer को पढ़ेंगे ozone को पढ़ेंगे तो जोन क्या है oxygen का ही एक form है ozone oxygen का ही एक form है oxygen को कैसे लिखते है और जोन को लिखते है और त्री जो जोन है वह बहुत कम amount में हमारे earth के atmosphere में है ozone is a form of oxygen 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 होता है यह हमारे atmosphere में present है पर बहुत ही rare amount में बहुत ही कम amount में it is highly reactive and toxic कैसी गया से मिटा highly reactive भी है और toxic भी है toxic का मतलब आपके समझ में आता है harmful है react जल्दी करती है it forms carcinogenic byproducts ठीक है carcinogenic का मतलब क्या होता है cancer causing अब ध्यान से सुनना विटा approximately one molecule out of every two million two million molecule में से एक जो molecule होगा जो atmosphere में present होगा वो होगा ozone तो सुचो कितनी rarely find है यह है अगर हम ट्रोपो स्पेर की बात करें तो ट्रोपो स्ट्राइबर में वोजोन जनरेट होती है बहुत ही कंप अमाउंट में पर इस ट्रैट्रोपो स्पेर में 20 किलो मीटर से 50 किलो मीटर तक यह significant amount में रहती है कि अब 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 चल्यान से सुनना यहांसे बहुत important है कि स्ट्राइबर स्पेर में यह कैसे stratosphere में यह produce होती है कैसे क्योंकि यहां पर हम देखते हैं high energy radiation होता है किस से sun से sun से sun का action होता है sun से light मिल रही होती है high energy radiation जो मिल रहा होता है उससे क्या होता है oxygen के जो molecule होते हैं वो convert होने लग जाते हैं और क्या बन जाते हैं ozone फिर से सुनो in the stratosphere stratosphere में यह produce होती है by the action of high energy radiation from the sun sun से जो high energy radiation निकल रहा है उसकी oxygen की वजह से और यह oxygen कि स्ट्राइट करते हैं oxygen molecule पर यह जो high energy radiation है किस पे स्ट्राइट करते हैं oxygen के molecule पर और oxygen का molecule क्या बन जाता है ozone पर जोन धीरे-धीरे करके decrease होती चाहेंगी कब जब जो sunlight है वह बहुत सारे pollutant के उपर act करने लग जाएगा ठीक है but ozone decreases ozone कम होती है by sunlight acting on number of pollutant in the air air में बहुत सारे pollutant है उन पर जब sunlight करने लग जाती तो अब इसी बाती ozone decrease होने लग जाएगी यह जो pollutant है यह कौन एमिट करता है कौन निकलता है बिटा जेट एयरक्राफ्ट ठीक है and by hydrocarbons from automobile exhaust automobile से जो exhaust निकलता है जो धुआ निकलता है उससे जो pollutant होते हैं उनकी वज़े से जेट एयरक्राफ्ट से जो pollution होता है उसकी वज़े से एयर में बहुत सा रपरीशन हो जाता है और sunlight उसके उपर एक्ट करने रखते हैं जिससे ozone हो जाती है कम जो concentration होता है ozone का अपर atmosphere में बहुत ज्याद़ प्रोटक्टिव है क्यों क्योंकि यह अल्ट्रा वॉयलेट फ्रेज को absorb कर लेता है बिटा यह जो ozone layer है यह हमारे लिए बहुत फाइदेवाली है क्योंकि यह अल्ट्रा वॉयलेट फ्रेज जो होती हों को absorb कर लेती है अब्सॉर्ब कर लेती है बिटा वह ozone layer जो हमें कहां मिलेगी stratosphere में मिलेगी वह अर्थ को प्रिटेक्ट करती है ठीक है the ozone layer in the stratosphere also protect the earth and its biosphere हम हमारी अर्थ को प्रिटेक्ट करने का काम करती है ozone layer जो कहां है stratosphere में ठीक है from the extra heat जो extra heat आ रही होती है उसे अर्थ को अर्थ के biosphere को protect करती है है but there is the danger of its depletion through harmful gases विटा हम human being जो continuously harmful gases को क्या कर रहे हैं एमिट कर रहे हैं कई बार paint से कई बार refrigerator से कई बार और और बी कोई electrical equipment हो से तो क्या होता है यह जो chlorofluorocarbon होती है यह जाके हाम करती है हमारी ozone layer को पर यहां पर बहुत ज़्यदा खद्रा बना हुआ है कि ozone layer deplete हो सकती है किसकी तुरू harmful gases से और यह harmful gases कुंसी हो से हो से ही CFC chlorofluorocarbon जो plastic paint होता है उससे release होती है AC से release होती है और हमारे refrigerator से release होती है and increase in the level of carbon dioxide in the lower atmosphere तो जो harmful gases है यह दो तरीके से हमारे लिए harmful है पहले बार तो यह लोर atmosphere में carbon dioxide के level को बढ़ा देंगी और और ozone को डिप्लीट कर देंगी अब हम पढ़ेंगे depletion of ozone layer भाई यह जोजोन लेर वह देंगे कि काम होती जा रही ओजोन होल ऑजोन होल क्या है ozone depleted area वह जहां पर फुली depletion हो चुका है यह डिटक्ट किया था एक सेटिलाइट के दौरा चिक्या है it is detected to satellite imaginary conducted by NASA NASA ने इसको डिटक्ट किया था नासा कहां पर है यूएस में उन्होंने बताए था भाई ओजोन में होल हो चुका है subsequently बहुत सारे scientific research हुए इसके उपर और अभी भी चली नहीं है एक annual data हमेशा maintain किया जाता है ठीक है और countries को कहा जाता है कि आप कम से कम harmful gases damage करें जिससे हमारी जो ozone layer है उसको हाम ना हो and annual data is being maintained an effort by almost every country country अपने अपनी तरीके से प्रयास कर रही है effort लगा रही है कि वो reduce कर सके जिससे की harmful gases कर सके जिससे जो breaking down है ozone का वो रुक जाए ozone molecule molecule जो टूटते जा रहे हैं उनका टूटना बंद हो जाए बहुत सारी जो chemicals है जैसे chlorine bromine इन्हें band कर दिया गया है ठीक है कौन कौन से chemical को band कर दिया गया है chlorine और bromine which are thought to cause depletion of ozone layer ऐसा माने जाता था कि bromine और chlorine की वज़े से यह डिप्लीट हो रही है तो इन दोनों को ही band कर दिया गया है chlorophyllorocarbon cfc को कहा जाता है कि यह one of the main reason है ozone hole का जो एंटाक्टिका के पास हुआ है cfc gases का यूज होता है refrigerator में aircraft में air conditioner में इस ही हो aircraft refrigerator इन सब में cfc का यूज होता है यह जो cfc compounds होते हैं यह atmosphere में जाते हैं और फाइनली वहां पर जाकर कहां पर stratosphere में जाकर तोड़ते हैं ठीक है फिर से ध्यान से सुनने पच्छा यहां पर मैंने बोला था कौन कौन सी दो कैसे को बैन कर दिया गया है chlorine और bromine बोला था पिटा यह bromine नहीं ब्रोमीन है ठीक है क्लोरीन और bromine को बैन कर दिया गया है cfc एक reason है ozone hole का जो intactica के पास हुआ है यह जो cfc है यह कहां से किसमें यूज होती है refrigerator में आरप्राफ्ट में एर कंडिशन में cfc एकमपाउंस इटमॉस में जाते हैं फाइनली वहां पर जाकर तूटते हैं और वहां पर यह प्रेडियूस करते हैं क्लोरीन एक्टम्स ठीक है फिर से ध्यान से सुनों cfc के जो कंपाउंस हैं वह सीधे इत्माउसफेर में चलेगा स्ट्राइब में यह टूटेंगे और टूटेंगे तो किसको प्रेडियूस करेंगे क्लोरीन को और क्लोरीन बहुत बुरी है ozone के लिए क्लोरीन के ऐटम होते हैं वह डिस्ट्रॉइ कर देके ओदे हैंpassen कि वंपॉर्टंट टोल होता है important क्या ही होता एक रूल होता है कि वह ozone डिपलीशं के लिए एक прев哪裡 जाते हैं ज¿ब हम लारजन कोते हैं तो बहुत सारी sulfur dioxide erupt होती है है रिलीज हो जाती है हमारे atmosphere में which speed up destructive chemical reaction और इसकी वज़े से sulfur dioxide की release की वज़े से destructive chemical reaction होती है उनमें बहुत speed बन जाती है बहुत speed से वह होने लगती है tropospheric ozone increases especially in the northern hemisphere northern hemisphere में tropospheric ozone zone increase हो रही है but it is smaller and localized into eruption site और पर कहां पर eruption sites और अनेदर cause of destruction एक और हमें अभी destruction के cost के बारे हम पता चला है कि जिसके वैसे ozone layer में depletion हो रहा है वो है solar storms और बेटा यह जो solar storms होते है solar storms का मिकलब क्या होता है होता है sudden release of energy इसकी वज़े से बहुत सारी problems होती है especially यह impact करती कि इसको हमारी ozone लें जो solar storms होते हैं जैसे हम लोग बोलते हैं wind storm हवा का तुफान आया है वैसे ही solar storm होता है बहुत सारी energy एक एक साथ में release कर दे हो जाती है consist of coronal mass ejection सब coronal mass ejection क्या होता है a large release of plasma and magnetic field from the sun corona into space sun के corona से space में बहुत amount में energy release हो रही है ठीक है magnetic field generate हो रही है large release of plasma and magnetic field from the sun's corona into space और solar flares निकलती है solar flare का मतलब जैसे लगते हैं कि आग कहीं भागी जा रही हो वैसे ही बहुत सारी हमको solar flares देखने को मिलती है explosions होते हैं किसके sun के surface के उपर sun के surface के उपर explosion हो रहा है उनसे जो आग निकल रही है यह सब भी ozone layer के लिए बहुत harmful होती है जो largest ozone hole notice किया गया वो कब किया गया सब्टेमर 2000 में कहां पर अन्टाक्टिका के पास जो formation हुआ ozone hole का उसके लिए largely हम जिम्मेदार है ozone depletion की वजए से हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा problem हो रही है cancer के cases बढ़ती है और पेटा यह जो ozone depletion हो रहा है ozone depletion resulting in ozone hole ozone depletion की वजए से क्या हो रहा है ozone hole और यह बहुत common है कहां पर अन्टाक्टिका में क्योंकि वहां पर temperature बहुत काम होता है फिर से ध्यान चे सुनू ozone के लिए human activities बहुत जदा responsible है वह जो ozone hole है वह बहुत common है अन्टाक्टिका में क्योंकि यहां पर temperature होता है वह बहुत काम होता है क्योंकि बहुत जदा थंडी होती है अन्टाक्टिका में कभ विंटर्स के टाइम पर तो जो stratospheric ice clouds होते हैं वह chemically active हो जाते हैं ठीक है किसके production के लिए ब्रोमीन और क्लोरीन के protection के लिए जो हमारी ozone layer के लिए बहुत ज्यादा harmful है फिर से दियांग से सुनों अगर connecting कर पा रहे हो देखो जो ozone depletion है उसकी वज़े से ozone hole और और यह बहुत कामन ही हम देखते हैं अन्टाक्टिका में क्यों देखते हैं क्यों कि यहां पर bitterly cold होता थंडियों में अन्टाक्टिका में बहुत जादे ही धंडी परती है बिटा तो जो stratospheric ice clouds होते हैं वह किसको प्रमोट करते हैं chemically active chlorine और bromine के production को इसकी वज़े से ozone destruction होता है इसकी वज़े से ozone destruction होता है इस एक peri alien और एक अपी alien पोजीशन में क्या होता है संचे जब से जादा दूर रहती है वह तो और ज्यादा दूर रहता है इसलिए हम कहते कि अंटाक्टिक हमें बहुत जादा थंडी पड़ रही है अच्छा दूसरी तरफ अगर हम आक्टिक की बात करें आक्टिक अट्मॉस्फियर की थंडा तो होता है पर इतना भी थंडा नहीं होता है कि यहां पर फुली डवलब्ड एको जोन होल बन पाए इसलिए हमें शुक्रियाद करना पड़ेगा कि इसको पैरी हैलियन को देको अपियर्ण क्या होता है तो यह रही आर्थ और यह रही आर्थ और संट्र में नहीं है थोड़ा साइड में तो इस सिचुएशन में क्या होता है और इस सिचुएशन में क्या होता है हुआ और यहां पर अभी नदन एमिस्पेर में ठंडिया पड़िया पड़ जाती है एक्स्ट्रीम तो जो Arctic atmosphere थंडा है पर इतना भी थंडा नहीं है कि बड़ा आसा और जोन हो यहां पर त्यार हो जाए बिटा हम वीडियो को यहीं खत्म करने को suggestion है video improvement के लिए तो please do write in comment section और part 3 बनाएंगे जिसमें हम discuss करेंगे global warming को और बच्चे वीच अप्रोगे